जितने लोग आस्था चेनल पर सुन रहे हैं और जितने लोग फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हैं और जितने लोग इस पंडाल में सुन रहे हैं और इस पंडाल के बाहर साथ स्थान शिवलिंग के बताए हैं जहां पर धूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लग देता है साथ इस्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंथ लोग का निवास देगा साथ इस्थान और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भगवान देव दिदेव महादेव के शिवलिंग पर चंदन का लेपां समझ लेना जरा बहुत अच्छे से आपको लगता है सुप्न में कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भैल रखता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रह आपको लगता है साथ इस्थान चंदन के बताएं हिमारों पहला शिबलिंग दूसरा जहां गणेश जी का इस्थान है मालू में ना सबको जम के बोलो जरा मालू में ना सबको जहां गणेश जी का इस्थान है वहां अलग से गणेश जी बेठें वा नहीं शिबलिंग में जल तो पहला चंदन बाबा के शिविलिंग पर दूसरा गणेजी पर चंदन की उंगली तीसरा शडानंत कार्ती के पर चंदन की उंगली चौथा अशोक सुन्दरी पर चंदन की उंगली पाँचवा जलाधारी पर चंदन की उंगली छटा जो शिविलिंग का जल बह रहा है इसक ठीक विप्रीत की हो जंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के उपर जो दोसींग लगे रहते हैं उस पर चंदन की उंगली यह कब लगाई जाती है या तो अमवस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूरवजों का उधार नहीं हुआ हमारे पूरवजों का कल्यान नहीं हुआ कहीं अधोगती में कोई चला गया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरुवत है प्रती दिन जरुवत ही नहीं है महिने में एक बार अगर हमावस्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है अशुक यहां पर बर्णन कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने संकाद रिशियों से मांगा चंदन भगवान को अतिप्री होता है और चंदन ही ये केसा होता है जो पित्रों को भी प्री होता है जिसका इस पर शमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन लगए तो आप लोग जो पशुपती वरत कर रहे हो या कोई भी उपास करते हो कई लोग कहते हैं हमने करा नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ उसमें हमारी गलतियों को में चाए यह देखे अब जैसे यह शिबलिंग रखा है आपने जल चड़ाया अब जल आप यहां से चड़ा रहे हो तो धीरे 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 चड़ायें जिससे छीटे बाहर ना यहां तक छीटे रहे लग जलाधारी तक चलेगा बाहर ना ज yapıyor और एक बात कशिसमर्ण रहे यदि बेल पत्री फूल पत्ती जल चड़ाने के बाद ये सब अगर नीचे गिर जाए जला धारी पर गिर गया या नीचे उतर गया तुमारा पूरा जल चड़ जा तुमारे पास में चंदन नहीं है अभीर नहीं है गुलाल नहीं है कुछ भी नहीं हो तो भी अपने हाथ की तीन उंगलियों से रेखा तीन खीच कर और फिर जो माला आदिक आदिक भगवान की रखी थी उसी से भगवान का वापिस पूरा श्रंगार करकर फिर वापिस आईए भगवान को पूर श्रंगार भगवान का पूर श्रंगार करकर आईए कई लोग जल चड़ाने के बाद में भगवान का जो फूल पत्ती नीचे रखी रहती है हम यह नहीं करें कि आप अपने घर से लेकर जाओ आपके पास में कुछ नहीं एक लोटा जल चड़ा जल चड़ाया जो फूल पत्ती नीचे रखी हुई है उसी को उठाकर उसको रखकर उसी फूल से भगवान का खूफ सुनदा साथ भगवान का करकर फीर आईए क्यों शिब का जब हम शंगार करकर आते हैं माता पारवती जी ने देव अधिदेव महादेव का शंगार किया है आप लोगों कि स्मर्ण में होगा राम जी ने माता जा सुपर और बगवान राम उन का शंगार कर रहे हैं एक कव आता है वो चोच मार कर जाता है सारा बरताइओ अबड़ेव ने श्रमन किया तो रामजी का imbalance का सीता का सुणार करते हैं भगवान कृष्ण राधा जी का सुंजार करते हैं केवल एक देव अदि देव महादेव की कथा SIE है जिसमें पारवती जी शिवजी का सुद्धार करती है शिवका सुनगा किसलिए क्यों कहा जल चड़ाने के बाद वहीं पर पड़ी हुई पत्ती से फूल से जो चड़े हुए फूल है चड़ी हुई पत्ती है चड़ा हुआ निरमाल है जो भी शिवजी का है उसी को धोकर वापिस भगवान का शंगार करकर आना चाहिए किसलिए कि हे भोले ना जब मैं इस संसार सागर से जाओ अखंड सुहाग लेकर पूरी शंगार करकर इस धाम से जाओ ऐसी क्रिपाब जो पड़ा हो जो पड़ा चंदन नहीं है हाथ से लेकर आई है कि मेरा ये कार है बाबा और आपको करना है लाखों के दुखडे जो तूहर गया डमरू बाले फिर मेरे दुखड़ों को देखकर क्यों डर गया डमरू बाले और शुमापुर्ण की यही सबसे बड़ी आनन्वता कि आपको आग लगे बस्ती में और अपन रहो अपने मस्त रहिए जो जादा गाली दे ताना दे अपसब्द बोले जो तुमको ताने पर ताना दे तुम और जोड़ा खजूर वाली चोठी बना और यसा बक्तन लगा वेसा वाला और फिन निकलो जां बोलते रहे आपन तो अपनी भक्ती करो संकर के बजन में डूबे र राम नाम कृष्ण नाओं में डूबा ने क्या करना है महराज राम की दृष्टी में शंकर की दृष्टी में राम बढ़े हैं क्रिष्ण की दृष्टी में शिव की दृष्टी में क्रिष्ण बढ़े हैं क्योंकि भगवान करें मुझसे बढ़ा मेरा भक्त होता है भक्त मुझसे बढ़ा है तो जो भगवान की भक्ती करता है भगवान उसको बढ़ा सकते हैं पिर वो केशा भी भक्त देवराज नाम का ब्रहामन चोरी का धन लेकर शंकर जी के मंदिर में गया था ब्रहामन देवता कथा सुना रहे थे और एक छण की कथा उसके कानों में पढ़ गई और वहां से वो चल दिया अब जो ब्रहामन देवता कथा सुना रहे थे उनको क्या मालूम था कि चोरे वो तो भक्त समझ रहे थे उनको नहीं मालूम कि ये चोरे उनको तो भक्त समझ रहे जिसे बेल पत्र के ब्रक्ष के नीचे चड़ाया गया पानी हमारे पित्रों को प्राप्त हो जाता है शिवजी को चड़ाया गया पानी तेतिस कोटी देवताओं को प्राप्त हो जाता है उसी तरह भगवान देव अदिदेव महादेव को समर्पित करा गया एक बेलपत्र तीन लोग के हमारे संपून देवी देवात जो भी विराजमाने उन सब को प्राप्त हो जाता है जल की बड़ी महत्वता है कि जल शिवजी को जब चड़ाया जाता है जल जब हम बेलपत्री के पेड़ के नीचे चड़ाते हैं पीपल के ब्रक्ष के नीचे जल चड़ाते हैं आउले के ब्रक्ष के नीचे जल चड़ाते हैं तो उसके कितनी कितनी महत्वता होते हैं उसकी कितनी मूलता है दुनिया के लोग वले ना समझें पर उसमें पहले का निया मेहीं, अमारा पहले जो बोजन होता था, बोजन बनता था, उसमें आउले की खटास डाली जाती थी आज के जमाने में तो लोग ताटरी डालें, निप्बू हलें यह सब बात की बात है आउला इसलिए डालते थे क्योंकि अड़ियां मजबूत रहती थे अब आज के समय में तो कहा है लोग बाग बस बूर चमन प्रास मिल जाए आउले का तो खाले वे पर नियम अगर माता है बनाए कि आउला नूमी पर आउले के ब्रक्षे से आउले लेकर आवे आउला नूमी के समय पर बहुत आउले आते हैं तो उसके बाद में उसके पहले कभी भी लिया और आउले के आउले कटे करकर वही जब डाल सबजी भाजी बना उसमें पटक दो थोड़ा सा एका आउला तो उसका तो रस्तत वाय शरीर की अड़ियों के लिए चाहिए तो हमारे यहां बेलपत्री का ब्रक्ष पीपल का ब्रक्ष आउले का ब्रक्ष इन तीनों जगहाँ पर जो जल चड़ाया जाता है उसकी महत्वता भी हमारे यह दरुशाई है तो प्रक्ष पेसर चाहिए और आनी रहा है आज तुम्हें पांच अज़र की दस अज़र की पचास अज़र की एक लाग पांच लाग की जरूद है और कहीं से आवक निए भगवान कहीं से आजा है तो उन्द केश्वर महाद्यों का नाम लेतर एक पुश्प उसका उंतर प् हमाते हैं जिस जगादी पर जिस पुर्सी पर तुम बैठें इसके सम्मुक में उस कुष्प का मुख बाहर होना चाहिए उसकी डंडी उसका जो डंडी का भाग है वो हमारी ओर आकर्शन जैसे भगवान को फूल देते हैं आपको मालू होगा ना भगवान को पुष्प देते अपनी और उसी तरह जब अपने तारे की सिद्धता के लिए अपन को इतारे कर रहा है किसी को देना है हमको तो यह पुष्प का मुख बाहर की और रखना हमें को जब काउंटर पर रखे तो सम्मुक कर रखे कि इससे हमें कुछ पराप्त हो पर दुनिया के लोग उल्टा पूल चड़ाते हैं भगवान को तुम हमेंसा देखना है संकर जी के मंदिर में जाएंगे तो जो शिविलिंग होगा ना संकर बगवान का जितने पूजन करने वालों को देखो गए यह संकर जी का शिविलिंग तो फूल के चड़ा के आंगे एसे जमा के आएंगे डंडी पूल पूल अपनी और कर देंगे और ऐसे भगवान को चड़ा पूल कम अपनी और गंडी कम तुमारी और मतलब ताटे तुम्हें चुब हैं अमई तो अच्छे चाहिए लोगों को पुष्प चड़ाना भी नहीं आता है पुष्प भगवान को देना चाहिए वोलो रहे वह भगवान को रिजाने के लिए कितने फूल भगवान को देना चाहिए बोलो तो कितने पुष्प भगवान को समर्पित करना चाहिए महराज भगवान को कितने पुष्प देना चाहिए रिजहने के लिए भगवानों को अभी यहाँ से अवाज आई थी चार पुष्प भगवानों को समर्पित करना चाहिए कितने पुष्प चार बच्षपन, जवानी, अदेडी और बुढ़ावा चार अवस्था सवारने के लिए भगवान को चार पुष्प दिया जाते है पुष्प देते समय जिस दिन तुम भगवान को पुष्प दे रहा हो उस दिन हमें कुछ भी नहीं कहना हमारी तरफ से ये पुष्प भगवान से कहे पुष्प भगवान से क्या कहता है कि भगवान मुझे में जैसी सुगंद है वैसे इसके जीवन में सुगंद देना पुष्प कहता है भगवान जैसी मुझे में ताजगी है इसके जीवन में वैसी ताजगी देना पुष्प कहता है भगवान, जैसे मेरी पत्तियों में रस है, इसकी जीवन में खुशियों का रस भर देना, ये पुष्प कहता है भगवान से, हमें नहीं करना भगवान से कुछ, भगवान को पुष्प दे दिया, तो भगवान समझ गया, पहले को कुण सी कजन कहा, साधी म तो हमने पूछ लिया वही है हमारे तो वह भावर होती है उसके पहले जाय माला कराते हैं माला किना देते हैं तो यह पूल का चकर तो समझ में निया तो ने कुछ यह पूल काई को दिया तो गुरो जी समर्पण के लिए दिया है हमने का बहुत बढ़े तो हमने का गोवी का दे देता तो सब्जी तो बन जाते हैं समर्पण के देओ मना नहीं है पर हमारे यह इसा विदान नहीं है फूल बगर देने को आप भले दुनिया के दिखावे के चत्तर में कुछ भी करो वो अलग बाते पर हमारे सस्त्रों में ऐसा कोई प्रमाण नहीं कि पुष्प आप किसी संसारिक मनुष्य को दे पुष्प अगर दिल से कुछ देना है तो भगवान को दो भगवान को समर्पण हाँ कोई गुरू है सत्गुरू है हम तो उनके लिए भी कहेंगे अगर कोई गुरू जन आया तो उसको पुष्प देने की जगह पत्तियां निकाल कर उसके चरणों में बिच्छा दीजी हमारे गुरू के चरणार जैसे शबरी अमबा आती की हैं की शबरी अमबा रोज से यह सेज विचा कर रखती भगवान आएंगे इंतजार करती बाट जोती आएंगे और भगवान आएंगे भगवान पराप्त हुए और जिब शबरी अमबा के दरवाजे पर जैसे भगवान के लिए पुष्प भिखेर देती है आप भी गुरू जन पे परमातमा के सुक के लिए आप यह नहीं कि बहुत कुछ दो बहुत बहुत है और पुष्प भी नहीं पंखडी भी आप भगवान को दे रहे हो तो भी संत्रान है दनना ही दोलत पर सत्तान आई तुम्हारा आउना यो तुम पहस्थ ऊंच आ रहे हो भागवान को निचिये जो तुम बस्त्र आ रहे हो भगवान को नचिये जो आपूहर पर नंचं छरदार रहे हो भगवान को नों publतु कर यह दे मुझे को मेरा मल मन सो मोही आवाव आपका चित मुझे दे दे और वो भी अच्छा देना देखो देना तो अच्छा देना है और भगवान को वो दो जो भगवान के पास में नहीं है हम भगवान को वो देते हैं जो भगवान के पास में लिया उजराओ खूल लेजा वहान को गेंदा का फूल चड़ादो माला चड़ादो यह चड़ादो तो भगवान को भगवान से भी तुप पूछो तुमें अच्छा क्या लगता है बता हुम तम्हारे लिए वो ले थोड़े पास में लाल कलर की साडही है और को deception में लाउ कल साडही है तो तुम तयाद करोंगी लगए किए कि मैं हमनों राटा है किसी ने यूडित किर्स देद है तुम आजसा कोई कलर को जो कबर कर तुम आरे पास में नहीं है किसी दिया तुम पर बागवजी पर चड़ाता है पुछा था कि गुरुजी दुनिया के लोग आरती में खोटा सिक्खा क्यों चड़ाते हैं है मंदिर में लोग खोटा सिक्का के दढ़ाते हैं फटावा नोट मंदिर में चड़ाएंगे धर्म की जगाँए अची जगाँए देंगे तो तो हमने का अवह सीरी सीरी बात है जो दुनिया में कहीं चलता वो इसी के पास चलता तीली निभाता यही है जिसको सब ठुकरा दें जिसको सब निकाल दें जो कहीं ना चले वो महादेव के चरणों में चले एक बार शंकर के पास पहुचा खोटे सिक्के कोगी चपटी भबूत में हैं खजाना कुवेर का बता वो समसान की भबूत कहीं चले अरे बोलो तो कहीं नहीं चले अगर कोई मुर्दा जलाने जाए तो घर आके ना आए तो पत्नी करे बाहर वाल्टी रखी एजना लो जा और अगर एस वी घुज जाए घर में फिर देखो तुम्हें तो अकली देंगे मुवाई अपको और एक पत्नी बोली दीरे से महारत में पानी चीट दुमी देंगे विचार करना बुद्न समसान की रात कहीं नहीं चले पर एक ही को चले किसको मारे वो उसके पास ऐसी चले कि वोई भसमी करोडों की हो जाते है जाते है